दोस्तों, huawei ने अपने smartwatch लॉन्च कर दी है। खास बात यह है कि इसकी प्राइस काफ़ी कम प्राइस में ये लॉन्च हुई, लेकिन जो आपको फीचर्स मिलेंगे वो प्रीमियम लेवल के मिलने वाले हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूँ huawei smartwatch के बारे में, इसके स्पेसिफिकेशंस, प्राइस सब कुछ आपको पता चल जाएगी। अगर आपका भी budget कम है, आपको एक अच्छी smartwatch चाहिए तो कहीं ना कहीं huawei watch fit आपके लिए सबसे best ऑप्शन होने वाली है। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों इसके डिस्प्ले को लेके। तो huawei watch fit में आपको 1.64 इंच की AMOLED Display देखने को मिल जाती है 2.5D curve glass के साथ में। रेजोल्यूशन की अगर बात करें तो यहाँ पर HD का आपको रेजोल्यूशन मिलता है two eight zero into four five six pixels का, 326 PPI मिल जाती है, 70% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो भी आपको यहाँ पर मिल जाता है। और दोस्तों खास बात यह है कि ये फुल स्क्रीन टच आपको मिलती है, कहीं पर कुछ भी ऐसा की वगैरह नहीं है डिस्प्ले में, फुल स्क्रीन आपको टच स्क्रीन मिल जाती है। तो कहीं ना कहीं एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। बात करें अगर कुछ और फीचर्स की तो आपको साइड लेफ्ट कॉर्नर में एक सिंगल बटन मिलती है huawei watch fit में, जिसकी मदद से आप इस watch को पावर ऑन ऑफ कर पाओगे या फिर वेकअप वगैरह कर पाओगे। और आपको इसमें 6 watch फेसेस मिलते हैं ऑलवेज ऑन डिस्प्ले वाले, जिसको आप चेंज कर सकते हो अपनी नीड के हिसाब से। तो कहीं ना कहीं काफी इंटरेस्टिंग ये smartwatch दोस्तों काफी सारे फीचर्स के साथ में आती है। Huawei Watch Fit में आपको 12 किड एनिमेशन मिलते हैं, खास करके जब आप एक्सरसाइज वगैरह कर रहे हो तो उस टाइम पे आप अपने नीड के हिसाब से यहाँ पर 12 किड्स एनिमेशन वाले जो फेसेस हैं उनको यूज कर सकते हो। और इस watch में आपको 96 वर्कआउट मोड्स मिल जाते हैं, तो आप जितना एक्सपेक्ट करते हो एक smartwatch में जितने फीचर्स होने चाहिए वो ऑलमोस्ट सभी इसमें देखने को मिल जाएंगे। इसमें आपको 11 स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाते हैं, जैसे स्विमिंग हो गया, रनिंग हो गया, साइकिलिंग वगैरह हो गया, और साथ ही साथ आपको योगा का भी मिल जाता है। योगा भी काफ़ी ज़्यादा अभी चल रहा है तो वो भी एक्सरसाइज में काउंट होता है, तो वो फीचर भी आपको Huawei Watch Fit में देखने को मिल जाता है। Huawei Watch Fit में आपको बिल्ट इन GPS मिलता है, 5 ATM water resistant है, और इस watch में आपको 6 एक्सेस IMU sensor मिलता है, एक्सेलेरोमीटर है, जायरोस्कोप है और हार्ट रेट सेंसर है। Huawei Watch Fit आपका जो डेटा है काफ़ी अच्छे से एक्यूरेट करता है, चाहे फिटनेस का हो गया, जैसे 24 आवर हार्ट रेट मॉनिटरिंग कर सकता है, SpO2 oxygen blood saturation detection है, साइकिल ट्रैक्स है और Huawei True Sleep 2.0 इसमें आपको मिल जाता है, जिसकी मदद से आपकी जो स्लीप एक्टिविटी है, फिर स्लीप का डेटा है वो आपको काफ़ी एक्यूरेट देखने को मिल जाएगा। और ट्रू रिलैक्स भी आपको मिलता है, तो अगर आपको स्ट्रेस वगैरह है तो वो सब भी डेटा आपको इस smartwatch में देखने को मिल जाएगा। बात करें कुछ अदर फीचर्स की, तो जैसे कि आपको यहाँ पर रिमाइंडर्स मिल जाएगा, एसएमएस अगर आपके फ़ोन पर आता है तो वो सारी चीज़ें आपको smartwatch में दिख जाती हैं, इनकमिंग कॉल्स, कैलेंडर इवेंट या फिर सोशल मीडिया ऐप्स का अगर आप कुछ कस्टमाइज़ किए हो तो वो सारा नोटिफिकेशन आपको इस watch में देखने को मिल जाता है।
इसमें आपको काफ़ी सारे वीडियोस वगैरह मिलते हैं, तो उसकी मदद से आप काफ़ी सारी चीज़ें कंट्रोल कर सकते हो, जैसे म्यूजिक प्लेबैक हो गया, स्नैप ऑफ फोटो हो गया, फाइंड your device हो गया, इस तरह के काफ़ी सारे आपको फीचर्स यहाँ पर मिल जाएंगे। Weather, alarm, timer, stop watch, flash light, ये सारी चीज़ें आपको इस smartwatch में देखने को मिल जाती हैं। अगर बात करें बैटरी की, तो दोस्तों यहाँ पर 10 डेज का आपको बैटरी बैकअप मिल जाता है, लेकिन 7 डेज का आपको बैटरी बैकअप मिलेगा अगर आप हैवी यूज़ करते हो, और 12 आवर्स अगर आप जीपीएस मोड का यूज़ करते हो तो आपको 7 डेज का बैटरी बैकअप मिलने वाला है। तो I think कि बैटरी भी इसकी काफ़ी सही है, खास करके आपको 10 डेज नॉर्मल यूसेस में, हैवी यूसेस में आपको 7 डेज का बैटरी बैकअप मिल जाता है और जीपीएस आप 12 आवर्स पूरा यूज़ कर सकते हो। अब बात करते हैं इसके प्राइस की और ये smartwatch कहां पर लॉन्च हुई है। तो ये वाली smartwatch दोस्तों Huawei Watch Fit फिलहाल UAE में लॉन्च हुई है, आप बोल सकते हो दुबई वगैरह में लॉन्च हो गई है। और इसकी वहां पर जो प्राइस रखी गई है, अगर इसको आप कुछ कन्वर्ट करते हो डॉलर में 110 डॉलर के आसपास ही होती है। अगर आप इसको इंडियन मनी में कन्वर्ट करते हो तो लगभग से साढ़े आठ हजार रुपए के आसपास या फिर आठ साढ़े आठ के हजार के आसपास ये smartwatch इंडिया में आपको मिलेगी। वैसे दोस्तों प्रॉब्लम सिर्फ इस watch में इतनी सी है कि जीएमएस का सपोर्ट नहीं मिलता है, गूगल मोबाइल सर्विसेज नहीं है, तो प्ले स्टोर वगैरह इसमें नहीं है। इनका खुद का स्टोर होगा huawei स्टोर, तो वहां से आप ऐप्स वगैरह को इंस्टॉल कर सकते हो। लेकिन अब गूगल के साथ में अगर कोई smartwatch आती है तो वहां पर कुछ फीचर्स ज़्यादा मिलते हैं आपको, यहाँ पर थोड़ी सी लिमिटेशंस आपको मिलेगी। लेकिन दोस्तों जो प्राइस है साढ़े आठ हज़ार रुपये के आसपास, वो काफ़ी अच्छी रखी गई है। जो फीचर्स आपको मिलते हैं वो भी सही हैं। अगर ये smartwatch इंडिया में आती है तो I think कि काफ़ी लोग इसकी तरफ जा सकते हो। वैसे दोस्तों आप लोग क्या इंटरेस्टेड हो Huawei Watch Fit को लेके कमेंट कर कर बता सकते हो। वीडियो पसंद आ गई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर दें कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में।